नवस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर हरीरना तिर्वेदी अपने इस यूटूब चैनल में एक वर पुना आपका स्वागत करता हूँ इस गर्मी के मौसम में प्राया घरों में आप बुखार से पिडित व्यक्ति देख सकते हैं अचानक गर्मी बढ़ने के कारण और इतनी तेज गर्मी होने के कारण प्राया घरों में कोई ना कोई बुखार से पिडित है आज मैं बुखार को नियंतरित करने के लिए होमियोपैचिक की चार प्रमुख औसधी पताने जा रहा हूँ इसका सेवन आप अगर समय राते कर लेते हैं तो तुरीत आप बुखार पे नियंतरन पा जाएंगे एवं आप स्वस्थ हो जाएंगे इसमें पहली आउस्दी है एको नाइट जब कभी भी आप देखें कि बुखार आना सुरू हो गिया है गर्मी के कारण बुखार आने लगे गर्मी का प्रकोप हो चाहेट सर्दी का प्रकोप हो किसी भी प्रकार के बुखार में आप एको नाइट को तीसवी सक्ती में बेवार में लाना सुरू कर दें शुरुवाती दौर में अगर आपके शरीर में बुखार के लक्षन प्रकट होते हैं अगर आप समय पर एकोनाइट का ब्यवहार कर देते हैं तो आपका बुखार वहीं रुख जाएगा और आप वहीं से स्वस्थ हो जाईएगा तो एकोनाइट को ब्यवहार में लाने का प्रमूख लक्षन यही है कि यहां कहीं भी आप देखें कि शुरुवाती लक्षन बुखार के आपके सरीर में उत्पन हो रहे हों तो एकोनाइट का सेवन तुरंत करें इससे आपका बुखार वहीं रुक जाएगा और आगे पढ़ेगा नहीं एवं आप स्वस्थ हो जाएगे दूसरी ओस्दी है इस बढ़ती गर्मी के कारण होने वाले बुखार में दूसरी ओस्दी है बेला डोना बेला डोना को भी आपको तीसवी सक्ती में ब्योहार मिलाना है बेला डोना का चरित्रगत लक्षन यह है कि जहां कहीं भी आप देखें कि बुखार आए चेहरा तम-तमा गया हो, चेहरे पे लाली आ गये हो, इसकीन बहुत ज़्यादा गर्म हो बुखार तेजी से बढ़ रहा हो, सिर में दर्द हो रोगी बुखार के कारण भूल बकना शुरू कर दे इधर उधर की बाते करे, इन लक्षनों में आप बेला डोना का ब्योहार करे बेला डोना को आपको तीसवी सक्ती में ब्योहार मिलाना है इसके सेवन से आपका बुखार नियंत्रित हो जाएगा, एवं आप स्वस्थ हो जाएगे अगली आसदी है आर्सेनिक एल्बम गर्मी का मौसम में बुखार आने पे आर्सेनिक एल्बम बहुत ही कारण आसदी सिद्धुई है इसके चरित्रगत लक्षन यह है कि रोगी को प्यास रहता है, तो थोड़ा थोड़ा करके वो पानी पीता है रोगी को कमजोरी बहुत ज्यादा हो जाता है बुखार 103 डिग्री से लेकर 104 डिग्री तक बढ़ जाता है इन लक्षनों में आप आर्सेनी केल्बम को तीसवी सक्ति में बेवहार मिलाएं, आपको बहुत ज्यादा लाब मिलेगा इसके प्रभूंख लक्षन पर ध्यान दे की रोगी इतना कमजोर हो जाता है कि वो बात्रूम जाने के लिए भी विश्तर से उठ नहीं पाता है इन लक्षनों में आप आर्सेनी केल्बम का बेवार करें, आपको बहुत ज्यादा लाब मिलेगा चौथी ओस्दी है जेलसीमियम इन फ्लुएंजा के लिए जेलसीमियम बहुत ही उप्योगी ओस्दी है जहां कहीं भी देखें कि नाग से पानी गिर रहा है, आँखों से पानी गिर रहा है इन फ्लुएंजा का लक्षन प्रकट हो गिया है रोगी को सुस्ती महसूस होता है, रोगी विश्तर से उठना नहीं चाहता है इन लक्षनों में जेलसीमियम को तीसवी सक्ती में ब्योहार में लाएं आपको बहुत ज्यादा लाब मिलेगा इन्फ्लुएंजा के लिए जेलसीमियम बहुत ही उप्योगी ओस्दी है रोग के उग्रकाल में औस दी को आधे आधे घंटे के अंत्राल में सेवन करें रोग नियंत्रन होने के बाद दिन बर में तीन बार सेवन करें आपको बहुत ज्यादा लाब मिलेगा आज का आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कॉमेंट बॉक्स में लिखकर अवस्य बताईएगा चलते चलते आपसे अनुरोध है कि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है